जय हिंद बच्चों, apna School Online चैनल में आपका स्वागत है। आज हम class 8th में सब्जेक्ट science में chapter read करेंगे, चैप्टर नंबर 5 जो कि है friction. तो आइए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को, friction को। तो देखिए जो friction है, इसमें हम friction के बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए इसमें स्टार्ट करते हैं। ये देखिए कॉमन एक्सपीरियंस है हम, हम लोगों का कि जब भी हम रोल करते हैं बॉल को ग्राउंड के ऊपर, तो जो बॉल है वो कंटिन्यू नहीं रहती, बॉल, अ, मूव करती, वो कुछ समय के बाद रुक जाती है, उसकी स्पीड स्लो हो जाती है और फाइनली वो रेस्ट में आ जाती है। तो देखिए ऐसी कंडीशन तब होती है जब हम बाईसाइकिल को राइड करते हैं, चलाते हैं, तो जैसे ही उसमें कुछ अच्छी स्पीड अटेन हो जाती है हम उसको पैडल करना बंद कर देते हैं। तो क्या होता है, बाईसाइकिल जो है आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली स्लो डाउन हो जाती है, आहिस्ता आहिस्ता कम उसकी स्पीड कम होती जाती है और फाइनली वो स्टॉप हो जाती है कुछ डिस्टेंस कवर करके। तो देखिए, तो मूव करने के लिए इसको ये कांस्टेंट स्पीड पे मूव करती रहे बाईसाइकिल, हमें क्या करना पड़ेगा, उसको स्ट्रेट रोड पे उसको पैडलिंग करना पड़ेगा कि वो पैडल जब तक मारेंगे तब तक वो स्ट्रेट रोड पे चलती रहेगी। जैसे ही पैडल मारना बंद हो गए वो आहिस्ता आहिस्ता कुछ डिस्टेंस के बाद स्टॉप हो जाती है। तो देखिए लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था कि हमें नीड होती है एक्सटर्नल force की, हमें एक बाहरी force की ज़रूरत होती है किसी भी की बॉडी, किसी बॉडी की स्पीड को चेंज करने के लिए, उसकी डायरेक्शन ऑफ मोशन को चेंज करने के लिए, और उसका जो अगर इनिशियली वो रेस्ट पे है तो उसको मोशन में लाने के लिए, अगर मोशन में है तो उसको रेस्ट में लाने के लिए हमें एक एक्सटर्नल force की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे कि हमने एग्जांपल की थी, एक स्टडी टेबल है रूम में, वो विदाउट प्रेशर लगाए जब force लगाए वहाँ से नहीं मूव करेगा, अगर हम कितना भी विश करें कि उसको मूव करना है तो उसके लिए हमें उसके ऊपर force लगाना पड़ेगा। तो देखिए इसी तरह ही, तो जैसे कि रोल्ड आउट एक बॉल है, जब बाइक साइकिल है, वो आहिस्ता आहिस्ता स्लो डाउन हो जाते हैं और फाइनली रेस्ट पोजीशन पे आ जाते हैं क्योंकि उनके ऊपर एक force एक्ट कर रहा है। जैसे हमने उस पर force एक्ट कर रहे थे उसको रिमूव कर दिया, वो ये क्या था, वो साइकिल और बॉल क्या थी, वो स्लो होके रुक गई। तो देखिए ऐसा क्यों होता है कि जो मूविंग ऑब्जेक्ट है या कांस्टेंट स्पीड से क्यों नहीं मूव करते एक स्ट्रेट पाथ के पाथ पे, जो कि पाथ बिल्कुल स्ट्रेट है, जैसे ही हम इसको रिमूव करते हैं force को वो रुक जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, देखिए इसी के बारे ऊपर ये चैप्टर जो हमारा है बेस्ड है। तो देखिए इफेक्ट क्या है, एक force का इफेक्ट है जिसको हम रियलाइज करते हैं कि एक force लग रहा है कहाँ पे, between the rolling ball and the ground. जो बॉल रोल कर रही है और ग्राउंड पे कर रही है उसके बीच में एक force लग रहा है। तो इस force को हम क्या करते हैं, force ऑफ friction, जो क्या कर रहा है उसको रोक रहा है। मान लीजिए बॉल इस डायरेक्शन में जा रही है तो ये force इस डायरेक्शन में लग रहा है और लग रहा है कॉन्टैक्ट सरफेसेस पे जहां बॉल उसको ग्राउंड को टच कर रही है।
तो देखिए ये force जो है अपोज करता है कोई भी रिलेटिव मोशन दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में जब वो कॉन्टैक्ट में है एक दूसरे के। तो ये friction के कारण ही होता है कि जो ग्राउंड और सरफेस ऑफ द बॉल है या साइकिल है, साइकिल के जो व्हील हैं उनमें क्या होता है, जो रोलिंग हो रही है जहाँ पे जो रोल कर रहे हैं वो, वो आहिस्ता कुछ समय बाद वो रुक जाते हैं जब हम बाहरली force लगाना उन पर बंद कर देते हैं, मीन पैडलिंग करना बंद कर देते हैं। तो देखिए ये क्लियर हो गया कि force ऑफ friction क्या है, एक कॉन्टैक्ट force है जो कॉन्टैक्ट से लगता है किसी चीज़ को कॉन्टैक्ट में आने से। अब देखिए हम कह सकते हैं एक ऑब्जेक्ट मूव करता है या मूव करने की कोशिश करता है एक सरफेस के ऊपर, तो देखिए तब क्या होता है, एक force है उनके कॉन्टैक्ट में लग रहा है, जो उनके कॉन्टैक्ट के दो हिस्से हैं जहाँ पे उनका मैचिंग हो रहा है, तो हम इस force को क्या कहते हैं, force ऑफ friction, या सिंपली हम इसको friction कह सकते हैं। तो देखिए आइए अंडरस्टैंड करते हैं कि ये कॉन्टैक्ट force जो है ये ऑलवेज अपोज करता है, ये अपोज करने की कोशिश करता है कोई भी रिलेटिव मोशन जो दो सरफेस के बीच में कॉन्टैक्ट में है। तो देखिए ये हमारे पास एक ब्लॉक है, ये हमारा ग्राउंड पे बेस्ड है। तो देखिए हम जो force लगा रहे हैं डायरेक्शन ऑफ मोशन इस डायरेक्शन में लगा रहे हैं इसको। तो देखिए जो, जो force of, force of friction है या friction कहाँ लग रहा है, इनके कॉन्टैक्ट सरफेसेस पे जहाँ जो ब्लॉक जो ग्राउंड को टच कर रहा है, तो वहाँ पे जो force लग रहा है, जो इस, जिस, इसका जो नेचर है वो क्या है, ऑपोजिट है। अब हम इधर को मूव कर रहे हैं इस डायरेक्शन में, तो ये इसकी ऑपोजिट डायरेक्शन मूव कर रहा है, मीन जिसको अपोज कर रहा है। इसी के कारण जो साइकिल है, जो हमारी बॉल है, वो कुछ समय बाद रुक जाती है जब हम उस पर एक्सटर्नल force लगाना बंद कर देते हैं। तो ये एक कॉन्टैक्ट force है। तो देखिए इसमें एक्टिविटी दिखा रखी है एक एक्टिविटी में क्या है कि हमारे पास फोर मैच बॉक्सेस हैं, तो मैं एक्टिविटी के पास ले जाता हूँ। देखिए हमारे पास फोर मैच बॉक्सेस थे, उनको हमने अलग अलग मटेरियल्स में रैप कर लिया। जैसे कि हमें बताया गया है कौन कौन से मटेरियल में रैप किया है कि जैसे प्लास्टिक एक सैंड पेपर ले लिया, एक प्लास्टिक पेपर ले लिया, एल्यूमिनियम फॉइल ले ली, हैंडमेड पेपर ले लिया, एक वुडन ट्रे, प्लास्टिक ट्रे। तो क्या किया उन्होंने, एक अरेंजमेंट बनाया जिसमें तीन ट्रेज हैं, एक वुड की है लकड़ी की, एक प्लास्टिक की है, एक मेटल की है। और ये चार की चार जो मैच, मैच बॉक्सेस थे इनको हमने रैप कर लिया, एक को सिंपल पेपर में, एक को एल्यूमिनियम फॉइल में, एक को प्लास्टिक से किसी पॉलीथीन से। तो उसको हमने ट्रे में रख के जैसे ही इस ट्रे को टिल्ट किया तो हमने ऑब्जर्व करना है कि कौन सा मटेरियल जल्दी आएगा, कौन सा स्लो आएगा, और वुड के केस में क्या होगा, प्लास्टिक केस में क्या होगा, और स्टील के केस में कौन पहले आएगा कौन बाद में आएगा। तो देखिए दिख रहा है कि सेम टिल्ट करने पे, से, सेम एंगल पे उठ-, उसको उठाने पे, लिफ्ट करने पे एक साइड को, तो देखिए जो स्टील के केस में जो है वो ज़्यादा मूव कर रही है match sticks as compare to wood के केस में। तो इसका कारण क्या है कि जो force ऑफ friction है उसको भी कुछ ना कुछ सरफेस के ऊपर वो डिपेंड करता है, भी सरफेस कैसा है, इसी को आगे डिस्कस करते हैं।
तो देखिए कॉज ऑफ friction, friction का कारण क्या है, तो एक्टिविटी क्या है, हमें क्या बताती है कि ये force ऑफ friction है वो डिपेंड करता है दो सरफेस के नेचर के ऊपर भी, उनका जो कॉन्टैक्ट सरफेस है वो कैसा है। मान लीजिए कोई सरफेस है वो रफ है, रफ है तो वो कहा कि उनका कॉन्टैक्ट सरफेस है जहाँ वो कॉन्टैक्ट कर रहा है। मान लीजिए ये ब्लॉक है, ये ग्राउंड के ऊपर यहाँ पे सरफेस जो है रफ है ये, तो क्या होगा, जो force ऑफ friction है वो भी बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा, इसका रीज़न है उसकी रफनेस सरफेस की जो कॉन्टैक्ट में उसे लग रही है। तो देखिए ऑल दी सरफेसेज जिसमें कुछ रफनेस है उनमें force ज़्यादा लगेगा friction वाला। तो देखिए अगर अब मान लीजिए कोई सरफेस हमें देखने में स्मूथ लग रहा है, अनएडेड मीन्स बिना किसी हेल्प के हम आ-, सिंपल आंखों से देख रहे हैं, तो कोई सरफेस हो सकता है हमें बहुत स्मूथ दिख रहा है देखने में, लेकिन देखिए उसमें फिर भी लार्ज नंबर ऑफ मिनट छोटी छोटी इरेगुलरिटीज में बम्प्स एंड डिप्रेशंस हैं, अप एंड डाउन्स हैं, जो कि हम देख नहीं सकते, जिसको हम अगर देखें पावरफुल माइक्रोस्कोप से तो हम, हमें वो विजिबल हो जाएंगी। तो ये जो अप एंड डाउन्स हैं ये क्या करते हैं, सभी बॉडीज़ के ऊपर होते हैं, चाहे वो फ्लैट है, चाहे वो रफ है, चाहे वो स्मूथ है। तो देखिए इसी के ऊपर ही ये friction, अ, इसी कारण लगता है। तो देखिए एक सिंपल अंडरस्टैंडिंग है भी कॉज क्या है friction का। देखिए जब दो सरफेसेस कांटेक्ट में होते हैं, देखिए कि ये फर्स्ट सरफेस है, सेकंड सरफेस है, ये कांटेक्ट में होते हैं, देखिए इनमें अंदर जो छोटी छोटी अप एंड डाउन्स हैं ये एक दूसरे में इंटरलॉक हो जाती हैं। इंटरलॉक होने से क्या है ये, और बाकी इसका ये वेट है बॉक्स का, ये इसके ऊपर एक्ट करने से इसको प्रेस कर देता है दो सरफेसेस को, तो जिसके कारण क्या है जो चीज़ इंटरलॉक हो जाती है वो मूव करना बंद कर देती है। तो देखिए इरेगुलरिटीज है फ-, वन सरफेस की, वो इंटरलॉक हो जाती है दूसरी की इरेगुलरिटी के साथ, तो जिससे क्या करते हैं वो, अ, जो इंटरलॉकिंग हो जाती है, जैसे कि तीथ हो, सा के तीथ होते हैं, अपनी आरी के तीथ होते हैं, आरी के तीथ ऐसे होते हैं, इनको दूसरी आरी में तीथ वो उसके फिक्स हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे। तो देखिए इसलिए हमें force लगाना पड़ेगा इनको अनलॉक करने के लिए, इन इंटरलॉकिंग्स को जो हो गई हैं दो सरफेस के बीच में, ताकि वो मूव कर सकें एक दूसरे के रिस्पेक्टिवली। तो देखिए इस इंटरलॉकिंग में जो इरेगुलरिटीज, अ, अप एंड डाउन्स की इंटरलॉकिंग हो गई थी, इसको हम व्यू कर सकते हैं, भी देख सकते हैं कि ये एक कारण है जिसके कारण friction लगता है, जिसके कारण दो सरफेसेज स्लो डाउन हो जाते हैं, जिसके कारण उनका जो रिलेटिव मोशन है वो अपोज होता है, वो रुकता है जब वो कॉन्टैक्ट में है एक दूसरे के। तो देखिए आगे बात करते हैं फैक्टर अफेक्टिंग friction. अब कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो friction को अफेक्ट करते हैं, मीन जिसके कारण friction कम होगा या ज़्यादा होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। तो देखिए ये force ऑफ friction है जो दो सरफेसेस के बीच में कॉन्टैक्ट में लग रहा है, वो क्या किस पे डिपेंड करता है कि वो सरफेस कितना रफ है या कितना स्मूथ है। तो देखिए अगर अब कोई सरफेस ज़्यादा रफ है तो उसमें अप एंड डाउन ज़्यादा होंगी, तो ज़्यादा हमारा वो force ऑफ friction लगेगा, हमें ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा उसको मूव करने में। उसके ऑपोजिट अगर वो कोई सरफेस स्मूथ है तो वहाँ पे अप एंड डाउन छोटी होंगी, तो सिमिलरली उसको कम जोर लगाना पड़ेगा।
तो जैसे कि कार है, मान लीजिए एक रोड है, रोड बहुत टूटी फूटी है, वहाँ पे अगर उसको आप बिना इंजन को स्टार्ट किए धक्का लगाएं तो ज़्यादा जोर लगेगा, और एक स्मूथ रोड पे उसको धक्का लगाने में कम जोर लगेगा। वैसे ही है रफनेस और स्मूथनेस का चक्कर। तो force ऑफ friction ग्रेटर कब होगा? जब रफनेस सरफेस की ज़्यादा है, और जब वो सरफेस स्मूथ है तो force ऑफ friction भी उनके बीच में कम लगेगा। तो हम कह सकते हैं it means कि force ऑफ friction जो है दो सरफेस के बीच में किस पे डिपेंड करता है? उनके नेचर ऑफ सरफेस की, उनके जो सरफेस है जो टच कर रहे हैं उनका नेचर क्या है, वो रफ है या स्मूथ है। तो यही एक एक्टिविटी है। इसमें देखिए ये ग्राउंड है या टेबल है, इसके ऊपर एक वुडन ब्लॉक है, इसको हम पुल कर रहे हैं किसके साथ, साथ में एक स्प्रिंग बैलेंस लगाया हुआ है। तो जैसे हम पुल कर रहे हैं देखिए इसमें रीडिंग जो है बढ़ती जाएगी, लेकिन जो बॉडी है वो मूव नहीं कर रही। हमने कुछ प्रेशर लगाया, बॉडी मूव नहीं कर रही, लेकिन यहाँ रीडिंग बढ़ रही है स्प्रिंग बैलेंस में। फिर हमने और, और मूव किया इसको, लेकिन फिर भी ये मूव नहीं किया, थोड़ा सा और बढ़ाया, जोर हमने लगाया। तो फाइनली एक कंडीशन आएगी जब ये मूव करना शुरू कर देगा। तो मीन्स एक समय तक वो मूव नहीं किया, लेकिन उसकी जो वैल्यू थी force की वो बढ़ती गई और स्प्रिंग बैलेंस में हमें दिखती रही। तो देखिए इस एक्टिविटी से हमें क्या पता लगता है, वो आगे डिस्कस कर रहे हैं कि जो force ऑफ friction है ये डिपेंड करता है मैग्नीट्यूड के ऊपर भी, उस चीज़ के वजन के ऊपर भी। कैसे? क्योंकि देखिए जैसे हमने इसको लगाया, मान लीजिए ये थोड़े से वजन, मान लीजिए कुछ जोर लगाने से ए, कुछ ये मूव हो गया, लेकिन इसके ऊपर हम बुक रख देते हैं, एक, एक या एक और ब्लॉक रख देते हैं, तो वही उतने में ही नहीं मूव करेगा ये, उसके लिए और force लगाना पड़ेगा, और ज़्यादा पुल लगानी पड़ेगी। और एक बुक और रख दीजिए, उसके लिए और ज़्यादा इसको पुश करना पड़ेगा, और ज़्यादा हमें एफर्ट की जरूरत पड़ेगी। तो it mean जो force ऑफ friction है, कॉन्टैक्ट सरफेस उतना ही था, लेकिन ये किस पे डिपेंड करता है, वेट के ऊपर भी डिपेंड करता है बॉडी के। तो इसी एक्टिविटी के ऊपर हम बात करते हैं आगे कि जो हमारा force ऑफ friction है वो दो चीज़ों पे डिपेंड करता है। Number one, nature of the two surfaces in contact, जो दो सरफेसेस का नेचर है वो, वो रफ है या स्मूथ है, इस चीज़ पे डिपेंड करता है। सेकंड, जो force उनको प्रेस कर रहा है, मीन उनके बीच में कितना वेट है, कितना वजन है। एक देखिए कार है, एक ट्रक है, ट्रक का वेट ज़्यादा है, ट्रक को अगर हम मैनुअली पुल करें या पुश करें तो देखिए उसमें ज़्यादा एफर्ट लगेगी हमारी, लेकिन कार के केस में क्योंकि उसका वेट कम है तो उसमें कम एफर्ट लगेगी। तो इसी तरह ये जो friction है ये दो चीज़ों के नेचर पे डिपेंड करता है कि उनका सरफेस कैसा है, रफ है या स्मूथ है, और सेकंड उनके उनमें प्रेशर कितना है, आपस में वो कितने प्रेशर से जुड़ी है, मीन उसमें वेट कितना है बॉडी का जो अपर वाली है। नेक्स्ट बात करते हैं, इसमें ही बात आती है स्टैटिक friction की और स्लाइडिंग friction की। तो स्टैटिक friction क्या है? जो स्टेशनरी है, जब तक बॉडी स्टेशनरी है, मूव नहीं कर रही, जो force लग रहा है, जो friction force लग रहा है, उसको स्टैटिक friction कहते हैं। आइए डिस्कस करते हैं इसी को डिटेल में।
तो देखिए जो force ऑफ friction है ये एक ऐसा force है जो सरफेस एग्जर्ट करता है बॉडी के जो ऊपर उसको मूव करना चाहती है। तो भी हम कह सकते हैं कि यहाँ पे दो टाइप्स के friction हैं, एक तो स्टैटिक friction, एक स्लाइडिंग friction. तो देखिए इन दोनों की बात करते हैं, स्लाइडिंग और स्टैटिक की। तो देखिए ये एक अपने पास एक्टिविटी है, इसमें देखिए कि ये ब्लॉक है, तो हमने पहले एफ force लगाया, इसको पुश किया, लेकिन ये मूव नहीं किया। फिर हमने इसमें टू एफ लगाया force, तब भी मूव नहीं किया। ऐसे करते करते हम जब इसके टू एफ से ज़्यादा बढ़ाएंगे तो क्या होगा, जब फोर, जब अपना जो ब्लॉक है ये मूव करना शुरू हो जाएगा। तो it means जो स्टैटिक friction था वो क्या है, सेल्फ एडजस्टिंग है, वो अपने आप को एडजस्ट करता गया जब तक हम उसमें वैल्यूज़ बढ़ाते गए, इधर से भी वैल्यूज़ बढ़ती गई, एक लिमिट आई जिसके बाद हमने जब force लगाया तो वो बॉडी मूव कर गई। तो मीन्स जो सेल अपना जो स्टैटिक friction है उसकी एक वैल्यू है मैक्सिमम, अगर हम उसको रीच कर जाएंगे, उसके अब चले जाएंगे, उसके पार चले जाएंगे तो बॉडी मूव करेगी, अदरवाइज बॉडी मूव नहीं करेगी। तो स्टैटिक friction क्या है, एक सेल्फ एडजस्टिंग friction है। तो देखिए बात करते हैं इसी वैल्यू को कि जैसे एक बॉडी है उसको हम पुश कर रहे हैं, तो एक जब तक वो मान लीजिए हमने एक के जी जो लगाया नहीं मूव की, टू के जी लगाया नहीं हुई, टू पॉइंट फाइव लगाया तो मूव करनी शुरू हो गई। तो टू पॉइंट फाइव क्या उसका लिमिटिंग force ऑफ friction है कि वो लिमिट है कि जिस जित जिस पे वो force लगाने से मूव करनी शुरू होगी। कोई भी बॉडी जब मूव करना शुरू कर जाएगी तो उसको कहते हैं लिमिटिंग force ऑफ friction की इतने friction के force के बाद वो स्टैटिक friction उसका खत्म हो गया। तो देखिए इसी को बात करते हैं, इससे में क्या कंक्लूड रिजल्ट आता है कि जो force अप्लाई कर रहे हैं बॉडी के ऊपर हम रेस्ट में, वो क्या है, हमारा स्टैटिक friction है। जब तक बॉडी स्टेशनरी पोजीशन में है उस पर जो force लग रहा है, फ्रिक्शनल force जो उसको रोक रहा है उसके मोशन को, उसको कहते हैं स्टैटिक friction. और ये स्टैटिक friction जो है वो क्या करता है, हमारा जो दूसरा वेट है, जो वजन है, जो उसको दूसरी तरफ मूव करना चाहता है उसको अपोज करता है, रोकता है। तो जैसे जैसे हम ये force लगाते गए बॉडी के ऊपर, हम बॉडी के ऊपर force लगाते गए उसको मूव करने के लिए, तो स्टैटिक friction क्या है वो भी बढ़ता गया, बढ़ता गया। तो देखिए एक लिमिट आई, एक मैक्सिमम लिमिट आई जिस तक जब तक वो बढ़ा, उसके बाद क्या हुआ, वो जीरो हो गया। It means उस वैल्यू को, मैक्सिमम वैल्यू को जहाँ तक भी स्टैटिक friction चलता रहा, जहाँ तक हमने force लगाया और बॉडी नहीं मूव करी, उसको कहते हैं हम लिमिटिंग friction और वैल्यू ऑफ लिमिटिंग friction. तो जैसे ही हमने force को इंक्रीज कर दिया उस पॉइंट से ज़्यादा, तो बॉडी क्या थी, अब स्लाइड होनी शुरू हो गई सरफेस के ऊपर जहाँ पे वो रेस्ट कर रही थी। तो आफ्टर this, इसके बाद क्या है, क्या आया, अब स्टैटिक friction खत्म हो गया क्योंकि वो पोजीशन थी उसकी चेंज होगी, अब वो मोशन में आ गई। अब कौन सा friction आ गया, स्लाइडिंग friction आ गया। तो अब क्या, कौन सा friction काम में आ गया, स्लाइडिंग friction आ गया।
तो देखिए ये भी दो सरफेस के बीच में लगेगा, लेकिन डिफरेंस क्या है, ये जो force ऑफ friction है स्लाइडिंग वाला ये कम है किसके कंपैरेटिवली स्टैटिक friction के। अब जब बॉडी स्टेशनरी पोजीशन भी थी तब जो force लग रहा था उसके पास friction force था वो स्टैटिक friction था। जब मूव करनी शुरू होगी तो उसके ऊपर friction लग रहा है, उसका नाम है अपना स्लाइडिंग friction. तो स्लाइडिंग friction जो है वो कम होता है स्टैटिक friction से, इसको हम डिस्कस करते हैं एक्टिविटी में नेक्स्ट। तो देखिए ये एक ब्लॉक है, इस ब्लॉक को हमने पुल कर रखा है एक स्ट्रिंग से, और स्ट्रिंग को हमने एक रबड़ एक पेंसिल के रोलिंग रोल है उसके ऊपर से पास कर रखा है। अब इसमें हम मार्बल्स डालेंगे, तो हमने मान लीजिए पाँच मार्बल्स डाले, ये नहीं मूव किया, फिर छः मार्बल डाले, नहीं मूव किया, फिर करते करते आठ मार्बल्स पे ये मूव थोड़ी सी मूव करनी शुरू हो गई। तो it means eight क्या है, इसकी लिमिटिंग वैल्यू है स्टैटिक friction की, जितने के बाद वो मूव करना शुरू कर जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि आठ मार्बल्स डालने पर, वेट डालने पर या आठ मार्बल जितना force लगाने पर ये बॉडी जो है मूव करना शुरू कर देगी। तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है स्टैटिक friction की वो कितनी है, आठ मार्बल्स, एट मार्बल्स। तो देखिए बात करते हैं अब स्टैटिक friction की। तो स्टैटिक friction जो है वो तब काम करता है जब बॉडी जो है वो अपनी स्टेशनरी है और उनके बीच में कोई भी मोशन नहीं हो रहा, बॉडी एक दूसरे के ऊपर मूव नहीं कर रही, वो स्टेशनरी पोजीशन में है और ये बैलेंस करता रहता है अप्लाइड force को जबकि जब तक बॉडी स्टेशनरी है। और स्लाइडिंग friction क्या है, जब स्लाइड करने पर ये friction प्ले में आता है तो इसका नाम बदल जाता है friction का, स्टैटिक से स्लाइडिंग, क्योंकि मोशन हो गया शुरू। तो वन जब, जब एक बॉडी स्लाइड करती है दूसरे सरफेस के ऊपर तो उसके बीच में क्या लगता है, स्लाइडिंग friction एक्ट करता है। तो स्लाइडिंग friction की जो वैल्यू है वो कम होती है स्टैटिक friction से। इसका रीज़न क्या है, चाहे वो सरफेस दोनों सेम हो, इसके लिए हम एक्सप्लेन करते हैं इस सिंपल एक्सप्लेनेशन से। तो देखिए हमें गिवन दिया गया है पेयर ऑफ सरफेस, एक ब्लॉक है मान लीजिए, एक ग्राउंड है, वो दोनों केसेस में हम सेम रखेंगे, स्टैटिक के केस में भी स्लाइडिंग के केस में भी। तो देखिए once the motion get started, जैसे ही मोशन स्टार्ट हो गया, friction था वो कम था as compare to maximum value से या लिमिटिंग वैल्यू से। तो देखिए वंस मोशन स्टार्टेड, जैसे ही मोशन स्टार्ट हो गया जो friction था वो कम हो गया किससे, मैक्सिमम वैल्यू से, जो कि स्टैटिक friction की मैक्सिमम वैल्यू थी। देखिए इसी को बात करते हैं, देखिए, देखिए मान लीजिए ये ब्लॉक था अर्थ ग्राउंड के ऊपर, मैंने यहाँ पे वेट लगाया चार के जी, पुश लगाया, तो देखिए चार के जी पे ये नहीं मूव किया, जैसे ही चार से थोड़ा सा और बढ़ाया तो ये मूव करनी शुरू हो गई। तो देखिए स्टैटिक के केस में मैक्सिमम वैल्यू क्या थी, चार के जी थी, लेकिन जैसे मूव करना शुरू हो गया अब मैं तीन के जी से भी इसको मूव कर सकता हूँ। तो कहने का मतलब क्या है, जो स्टैटिक friction है उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है और जो स्लाइडिंग friction है उसमें हमें कम जोर लगाना पड़ता है। इसी चीज़ को हम अब एक्सप्लेन करेंगे एग्जाम्पल के साथ।
तो देखिए जब भी रिलेटिव मोशन होता है दो सरफेसेस के बीच में तो उनकी जो इंटरलॉकिंग्स होती है, जो इंटरलॉकिंग्स मीन्स आपस में इंटरलॉकिंग्स लॉक हुई होती हैं। अब जैसे ही देखिए दो सरफेसेस हैं, एक की इंटरलॉकिंग है दूसरी की इंटरलॉकिंग है, दो सरफेसेस हैं, तो दो सरफेसेस क्या क्या स्टार्ट कर देते हैं तभी मूव करना, जब उनकी इंटरलॉकिंग जो है वो अनलॉक हो जाएंगी। जब तक वो लॉक रहेंगी वो सरफेसेस मूव नहीं करेंगे। तो जैसे ही मोशन स्टार्ट हो गया, अब इन इरेगुलरिटीज़ को क्या है, टाइम नहीं मिलेगा एक दूसरे में इंटरलॉक होने की। इसीलिए जो हमारा स्टैटिक friction है उसमें वैल्यू ज़्यादा लग, लगानी पड़ती है force की, और स्लाइडिंग friction में हमें कम जोर लगाना पड़ता है। इसी बात को हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो हम कह सकते हैं once the motion started, motion एक बार स्टार्ट हो गया, जो कॉन्टैक्ट सरफेसेस थे उनके जो अप एंड डाउन थे उनको सफिशिएंट टाइम नहीं मिलता कि वो लॉक हो सकें उन कॉन्टैक्ट सरफेस के साथ। इसलिए जो हमारा स्लाइडिंग friction है उसकी वैल्यू जो होती है अपनी स्टैटिक friction से कम होती है। नेक्स्ट बात करते हैं रोलिंग friction की। तो रोलिंग क्या है, देखिए आपने बच्चों को देखा होगा रोलर रोलिंग ये बैग्स के को आराम से आसानी से इजीली मूव करते हुए, क्योंकि रोलिंग के केस में जो friction है और भी कम लग रहा है। तो देखिए जैसे रेलवे प्लेटफॉर्म्स में, एयरपोर्ट्स में आपने देखा होगा छोटे छोटे बच्चे इजीली कैरी कर रहे हैं सूटकेस को जो इनके साथ फिट किए हुए हैं व्हील्स वगैरह। तो आइए इसी को डिस्कस करते हैं। अब देखिए पहले वाली एक्टिविटी करते हैं। इसमें मान लीजिए हमने एट मार्बल्स डाले तो ये मूव करी थी। तो अब देखिए अब एट नहीं, अब हम फाइव या एट से कम मार्बल से ही इसको हम मूव कर देंगे, क्योंकि इतने वजन से ही ये इसके ऊपर मूव करना शुरू कर देगी, अपना रोल करना शुरू कर देगी, क्योंकि अब सरफेस जो है वो रोलिंग सरफेस हो गया। पहले क्या था, सरफेस ज़्यादा कॉन्टैक्ट में था, अब सरफेस का कॉन्टैक्ट भी कम हो गया और बाकी क्या है रोलिंग नेचर हो गया। अब कम मार्बल्स डालने पर भी ये जो ब्लॉक है वो मूव कर जाएगा। तो it means जो रोलिंग friction है वो उसमें जो क्या है force कम लगता है। इसी कारण जो छोटे बच्चे हैं इजीली ऐसे बैग्स को कैरी कर लेते हैं, जो कि वैसे मुश्किल होता है उनके लिए उठाना। तो मीन इनमें कम प्रेशर लगता है, कम force लगता है। तो it is much easier, बहुत आसान है रोल करना स्लाइड के मुकाबले में एक गिवन सरफेस पे ही। तो यही कारण है रेलवे प्लेटफॉर्म पे, बस स्टॉप्स पे जो आपने नोटिस किया होगा कि स्मॉल चिल्ड्रंस हैं वो इजीली क्या करते हैं, किसी भी सूटकेस को पुल कर लेंगे, लेकिन कंडीशन क्या है उसमें व्हील्स लगे होने चाहिए, टायर्स लगे होने चाहिए। तो ये कारण क्या होता है, क्योंकि इससे क्या होता है जो friction होता है वो रिड्यूस हो जाता है रोलिंग के कारण, जिससे ईजी हो जाता है बच्चों के लिए उसको पुल करना सूटकेस को। तो it is now easy to appreciate कि ये कहना बहुत, इनको अप्रिशिएट करना बहुत सही रहेगा कि लेबरर जो हैं वो मशीन्स जैसे बड़ी बड़ी मशीन्स हैं उनको रोल करने के लिए उनके नीचे वुडन ब्लॉक्स यूज़ करते हैं।
गोल गोल वुडन के ब्लॉक्स यूज़ करते हैं, जिसके ऊपर मशीन्स को रख के फिर वो स्लाइड करते हैं, जिससे वो इजीली एक प्लेस से दूसरी प्लेस की तरफ मूव कर जाती है। तो बात करते हैं रोलिंग friction की ही। तो रोलिंग friction इसलिए क्या है, कब आता है ये प्ले में, जब एक बॉडी दूसरी बॉडी के ऊपर मूव करती है तो हम क्या कहते हैं, उसमें कौन सा friction लग रहा है, रोलिंग friction. तो जब एक बॉडी दूसरी बॉडी ऊपर मूव कर रही है तब जो friction आता है उसको हम उसके मोशन के अकॉर्डिंग नाम दे दिया रोलिंग friction. तो देखिए जैसे बॉडी स्टैटिक पोजीशन में थी, रुकी हुई थी, तो हमने कह दिया स्टैटिक friction. जब स्लाइड करनी शुरू होगी तो हमने नाम दे दिया जी स्लाइडिंग friction. जब रोल करनी शुरू होगी, उनके दो सरफेसेस आपस में रोल करने शुरू कर गए एक दूसरे के ऊपर, तो हमने नाम दे दिया रोलिंग friction. तो लेकिन बात क्या है, जो स्टैटिक friction है उसकी वैल्यू काफ़ी हाई है और स्लाइडिंग की और कम है और रोलिंग की सबसे कम है। मीन्स एक सेम बैग ही ले, ले लीजिए, बैग को खींचने में ज़्यादा जोर लगेगा उसको स्लाइड करने के मुकाबले में, और उसी बैग को रोल करने में और भी ज़्यादा कम समय लगेगा, कम अपना एफर्ट लगेगी। तो मीन्स क्या है, जो स्टैटिक friction है वो ज़्यादा है, स्लाइडिंग friction उससे कम है और रोलिंग friction सबसे कम होता है। इसमें मीन्स कम से सबसे कम force लगाना पड़ता है। तो आगे बात करते हैं अपनी व्हील के बारे में। तो देखिए जो टायर अपना व्हील का इन्वेंशन था, ये भी एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन रहा है। तो देखिए रोलिंग friction जैसे हमने पढ़ा है बहुत कम लगता है as compare to sliding friction, जिसके कारण इंसान ने इन्वेंट क्या कर दिया, व्हील्स की इन्वेंशन कर दी। तो देखिए व्हील का क्या है, हमारा ग्रेटेस्ट इन्वेंशन है, सबसे बड़ी इन्वेंशन मानी जाती है मैनकाइंड की। तो इससे हमें ईजी हो गया कार्ट्स को, जो हैवी लोड वाले थे उनको ट्रॉलीज में डाल के, जो कि जिनके साथ व्हील्स लगे उनको आसानी से हम पुल पुश करके कहीं भी ले जा सकते थे। लेकिन आज की लाइफ में, डेली लाइफ में जो व्हील्स हैं इनका यूज़ होता है ट्रांसपोर्टेशन में। कोई भी गाड़ी मोटर है उसके व्हील्स हैं, क्योंकि रोलिंग friction कम होता है, हैवी से हैवी वेट को हम ईजिली एक से दूसरी जगह पे ले जा, जा, ले जा सकते हैं। और इससे हमारी जो लेबर है वो भी सेव होती है, हमारी एनर्जी भी सेव होती है। तो यही कारण है कि रिड्यूस्ड friction के कारण हम रोलिंग को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं। तो देखिए डू you know में है एक प्रॉपर इन्फ्लेटेड टायर, एक टायर में प्रॉपर हवा भरी हुई है तो वो स्लाइड नहीं करेगा बल्कि रोल करेगा, क्योंकि रोलिंग में friction कम होता है, तो आसानी से वो मूव कर जाएगा जो है एक इन्फ्लेटेड टायर, जिससे कि हमारे फ्यूल की सेविंग होती है। नेक्स्ट बात करते हैं friction में ही। friction एक ईविल है, एक प्रॉब्लम है, मुसीबत है। कैसे? Friction play very important role in our daily life. हमारी डेली लाइफ में एक बहुत इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है। हमारी डेली एक्टिविटीज़ हैं वो डिपेंड करती हैं प्रेजेंस ऑफ friction के ऊपर, कि friction है तभी वो डेली एक्टिविटीज़ हमारी हो पाती हैं।
तो इन सम केसेस, लेकिन कुछ केसेस में friction क्या है, यूज़फुल भी है, ज़रूरी भी है, लेकिन कुछ किस केसेस में जो friction है हमारी एनर्जी को वेस्ट करता है, हमारे मशीन के पार्ट्स को डैमेज करता है, क्योंकि एक पार्ट दूसरे के ऊपर मूव करता है तो उसमें कुछ हीट जो है उसकी कोई एनर्जी है वो वेस्ट हो जाती है उसको ओवरकम करने में। तो इसलिए हार्मफुल और एन अनइवल जो ईवल है वो इस सिचुएशन में क्या है, जो हार्मफुल की बात करेंगे कि friction ये नेसेसिटी की बात भी करेंगे पहले। तो पहले बात करेंगे कि नेसेसरी ईवल। तो जो हमारा ये friction है एक नेसेसरी ईवल है, मीन्स बहुत ज़रूरी ईवल है जो कि हमें चाहिए। तो friction क्या करता है, हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे डेली लाइफ में। तो मैनी ऑफ our जो डेली एक्टिविटीज़ है वो डिपेंड करती हैं प्रेजेंस ऑफ friction force के ऊपर। सम केसेस में friction जो है यूज़फुल है और बहुत ज़रूरी है। इन अदर केसेस में, कुछ केसेस में friction हमें नहीं चाहिए क्योंकि ये वेस्ट करते हैं हमारी एनर्जी को, डैमेज करते हैं हमारे मूविंग मशीन पार्ट्स को, क्योंकि जब एक पार्ट दूसरे के ऊपर मूव करता है तो हीट प्रोड्यूस होती है, तो वो डैमेज होते हैं और हमारी एनर्जी वेस्ट होती है उसको मूव करने में, अगर friction ज़्यादा लग, लगेगा। तो इसलिए एक हार्मफुल एंड ईवल है सिचुएशंस में इनमें। तो ये बात करते हैं friction ए नेसेसिटी। friction है, हमें ज़रूरत क्यों है इसकी। Walking on the ground, ground की तुरने के लिए। तो देखिए it is a friction between the ground and our feet. हमारे शूज़ और ग्राउंड के बीच में friction ही है जिसके कारण हम वॉक कर सकते हैं। When we walk, हम जब तुरते हैं तो क्या करते हैं, हम पुश करते हैं ग्राउंड को जो कि हमारे अंडर द फीट है, उसको बैकवर्ड डायरेक्शन में, तभी हम आगे की तरफ बढ़ पाते हैं। तो देखिए ये पुश कर रहा है तभी हम आगे की तरफ बढ़ पा रहे हैं, जिसके कारण हमें फॉरवर्ड रिएक्शन मिल रही है, जिसके हमारी बॉडी जो है मूव फॉरवर्ड हो रही है। अगर friction मान लीजिए हमारे फीट और ग्राउंड के बीच में एबसेंट हो जाए तो क्या होगा, हम पॉसिबली वॉक नहीं कर पाएंगे। अगर हम ट्राई करेंगे वॉक करने की स्मूथ सरफेस पे भी, चाहे ऑयली सरफेस पे भी, हम क्या है, हम नहीं पॉसिबली वॉक नहीं कर पाएंगे। तो क्यों होता है ऐसा? यही कारण है कि हम स्लिप कर जाते हैं वेट फ्लोर पे, ऑयली फ्लोर पे, क्योंकि वाटर जो ऑयल होता है उस फ्लोर पे वो एक थिन लेयर बना लेता है अब हमारे फीट और फ्लोर के बीच में, जिससे जो है हमारा friction था शूज़ और फीट के बीच में वो कम हो गया। तो उससे कारण क्या होता है, हमारी ग्रिप नहीं बन सकती ग्राउंड से और जो हम हैं वो स्लिप हो जाते हैं। तो our feet are then no longer able to grip the floor, तो जिसके कारण हम बैकवर्ड्स पुश किए जाते हैं और हम स्लिप हो जाते हैं। तो इसमें देखिए do you know में है सैंड गिरी जाती है हमारी रोड्स के ऊपर, जिनके ऊपर स्नो गिर जाती है। तो स्नो क्या है, हमारे टायर्स और गाड़ी के टायर्स के बीच में जो friction को कम कर देती है, स्किप वो स्लाइड हो जाएंगे, वो अपना मूव नहीं कर पाएंगे, तो उसके लिए वहाँ पे सैंड गिरी जाती है ताकि friction बन जाए, कुछ पकड़ बन जाए। तो इसलिए रोड को कवर किया जाता है स्नो से। जब स्नो से कवर की हो होती है रोड तो वहाँ पे क्या होता है, जो friction between the tyre and the road जो है बहुत कम हो जाता है, जिससे स्किडिंग हो जाती है, व्हील वहीं पे रोटेट करना शुरू कर देंगे, आगे मूव नहीं करेंगे। तो सैंड थ्रो करने से क्या है, जो force ऑफ friction है वो कुछ वैल्यू तक बढ़ जाता है, जिससे कि चांसेस जो हैं अपने स्किडिंग के, व्हीकल के पीछे इधर उधर स्लिप करने के वो थोड़े कम हो जाते हैं। इसलिए रोड्स पे जहाँ पे स्नो कवर्ड है वहाँ पे सैंड थ्रो की जाती है।
नेक्स्ट बात कर रहे हैं रोलिंग की। Friction between the tyres and wheels and the road, वो भी नेसेसिटी है अगर व्हीकल को आगे मूव करना है सेफली। तो मान लीजिए गाड़ी मूव कर रहे हैं हम, अ, अपना रोड पे, अगर उनके बीच में friction नहीं होगा रोड और गाड़ी के बीच में, तो गाड़ी मूव नहीं कर सकती सेफली, वो इधर उधर कहीं भी जा सकती है, हम ब्रेक लगाएंगे तो कुछ भी हो सकता है। तो if there is no friction the tyres of the vehicle will go on spinning same place पे ही मूव करते रहेंगे और फॉरवर्ड नहीं मूव करेंगे। और अगर friction लेस है एक वैल्यू से, तो क्या है जो टायर्स हैं या व्हील हैं वो लूज़ कर देंगे अपनी ग्रिप रोड से और जो व्हीकल है हमारा स्किड हो जाएगा, इधर उधर कहीं भी टर्न हो सकता है। इसलिए रोलिंग के समय में friction नेसेसिटी है। थर्ड है performing small day to day activities. जैसे इमेजिनेशन की है, आप राइट कर रहे हो पेन से, तो जहाँ friction नहीं होगा तो क्या करेंगे आप, जब राइट करेंगे पेन की मदद से या पेंसिल से पेपर के ऊपर, जो चौक से हम राइट करना चाहें ब्लैक बोर्ड पे, तो ये friction ही है जिसके कारण हम होल्ड करते हैं इंक को, चौक को, और वो मूव करती अपनी स्टिक कर जाती है अपने रफ सरफेस के ब्लैक बोर्ड के ऊपर। अगर मान लीजिए ब्लैक बोर्ड का सरफेस रफ ना हो तो जितनी भी इंक है हमारी वो उस पे ऊपर, अ, स्टिक नहीं करेगी, जिसके कारण हम लिख नहीं पाएंगे। तो we also know that the day to day जो एक्सपीरियंस है हमारा ये ईजियर हो रहा है to hold an earthen pot. एक देखिए घड़िया वगैरह या कोई बर्तन वगैरह आपने पकड़ना है या पेपर का ग्लास है, then hold a smooth glass, तो देखिए उसमें हमें आसान हो जाता है पकड़ना उसको friction के कारण ही। तो it is a friction ही है जो हमें अलाउ करता है चीज़ों को होल्ड करना ईजिली हमारे हैंड्स में। तो friction क्या है, हमें हेल्प करता है थिंग्स रखने में। इमेजिन, इमेजिन कीजिए everything hurtling down hills and mountains if there was no friction. तो देखिए जो भी चीज़ें हमारे पहाड़ों पे हैं, अगर friction ना हो तो क्या होगा, सभी की सभी चीज़ें नीचे की तरफ मूव कर जाएंगी अगर friction नहीं है। We would now able to fix the, हम एक देखिए एक नेल है, एक स्क्रू ड्राइवर है, वो वॉल में नहीं फिक्स कर सकते, हम टाई नहीं बांध सकते, हम मैच स्टिक नहीं लाइट कर सकते अगर उसमें friction नहीं है, क्योंकि friction है तभी रगड़ है, तभी हीट प्रोड्यूस होती है, तभी वो मैच स्टिक जलती है, अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं होता। नेक्स्ट इसमें देखिए friction एंड ईवल। अब देखिए friction हमें चाहिए भी नहीं, ये एक ईवल है। कैसे है कि देखिए friction is needed for so many activities हमें लाइफ में चाहिए, लेकिन फिर भी इसकी कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, अनवांटेड भी हैं, जो यहाँ पे हम इन सिचुएशन में इनको नहीं चाहते भी, कुछ ऐसी सिचुएशन भी हैं जहाँ हम friction को नहीं चाहते। तो वो कौन सी सिचुएशन, सिचुएशन है, देखिए friction consumes a substantial part of the useful energy available to us. जितनी भी हमें एनर्जी मिल रही है उसका कुछ पार्ट है वो friction को ख़त्म करने में चला जाता है, जिससे हमारी एनर्जी का लॉस होता है। तो as a friction opposes any relative motion between two objects, जो कि दो ऑब्जेक्ट्स कॉन्टैक्ट में उनके जो मोशन को जो रोकता है, तो कुछ एफर्ट या कुछ force हमें उसको बॉडी को मूव करने में वेस्ट हो जाता है उस friction को ओवरकम करने में, तो इसलिए हमें ये नहीं चाहिए। तो डू you know में है friction क्या है, इसको कभी हम एलिमिनेट नहीं कर सकते, ख़त्म नहीं कर सकते, ना ही इसको हम रिड्यूस कर सकते जीरो तक, चाहे हम कितना भी पॉलिश कर लें सरफेस को, कितना भी स्मूथ कर लें। इनफैक्ट जो friction है वो काफ़ी हाई वैल्यूज़ तक पहुंच सकता है अगर हमारा can go up to very high values for ultra smooth surface. जो बहुत ज़्यादा स्मूथ सरफेस के लिए भी ये इसकी वैल्यू बढ़ सकती है, क्योंकि रीज़न क्या है, because the molecules come very close to each other. अगर बहुत ज़्यादा किसी सरफेस को स्मूथ भी कर देंगे तो उसके मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे के ज़्यादा नज़दीक आ जाएंगे और उनके बीच में एक बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव force लग जाएगा, जिसके कारण उस केस में भी friction जो है ज़्यादा लग जाएगा स्ट्रॉन्ग इंटरलॉकिंग होने के कारण। तो मीन्स हम friction को जीरो नहीं कर सकते बिल्कुल, इसको कम नहीं कर सकते। अगर हम किसी सरफेस को बहुत ज़्यादा स्मूथ भी कर देंगे तो उल्टा उसका क्या होगा, बहुत ज़्यादा स्मूथ होने के कारण उसमें क्या एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन हो जाएगी फोर्सेज की मॉलिक्यूल्स के बीच में, जिसके कारण वो और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा उसको मूव करने के लिए। तो देखिए सेकंड एग्जांपल है इसमें, सेकंड है friction क्या है, रिस्पॉन्सिबल है for a lot of wear and tear. Friction के कारण बहुत ज़्यादा घसाई वगैरह होती है, मशीन पार्ट्स की टूट फूट होती है। आपने देखा होगा वॉर्न आउट स्टेप्स जो हमारे फुट के होते हैं ओवर ब्रिजेज में, आप रेलवे ब्रिज में जाते हो देखिए वहाँ पे कितने जो चीज़ें घिस जाती हैं, जो यहाँ पे लोहा लगा होता है, तो क्या होता है वो friction के कारण होता है। जो हमारे पुराने शूज़, हमारे पुराने शूज़ घिस जाते हैं, friction के कारण ही होता है ये। तो देखिए आपने कभी सोचा है कॉज का इसका? इट इज़ friction है जो वियर आउट करता है सरफेसेस को, क्योंकि रबिंग होने से सरफेस जो है वो वियर आउट हो जाते हैं। इसी रीज़न के लिए जो मूविंग पार्ट्स हैं ओल्ड मशीन्स के, उनकी रिप्लेसमेंट करनी पड़ती है समय से समय, क्योंकि वो घिस जाते हैं इसके कारण। तो सिग्निफिकेंट अमाउंट, जो एक खास अमाउंट जो है एनर्जी की हमें सप्लाई करनी पड़ेगी मशीन्स को, जो कि वेस्ट हो जाती है हीट की फॉर्म में, इस friction को ओवरकम करने में। तो मशीनों में जितनी पावर होती है, मान लीजिए गाड़ी कार चला रहे हैं तो कुछ पार्ट जो कार की एनर्जी का था वो friction को ओवरकम करने में लग गया, तो वो उसकी हीट एनर्जी में भी कन्वर्ट होता है, उसके पार्ट्स को मूव करने में लगता है, तो उसमें वेस्टेज होता है वो हीट में। तो देखिए हमने अब ये एक मैच स्टिक को स्ट्राइक किया एक रफ रफ सरफेस के ऊपर, तो ये कैच कर लेती है फायर को। व्हेन विगरसली रब, अब हम जैसे हम अपने पालम्स को ज़ोर ज़ोर से रगड़ते हैं एक दूसरे के साथ कुछ मिनट्स के लिए, तो देखिए वो गर्म हो जाते हैं। ये किसके कारण होते हैं? friction के कारण होते हैं, क्योंकि friction के कारण हीट जो है प्रोड्यूस होती है। तो the energy required to overcome the friction, जो एनर्जी हमें रिक्वायर्ड है इस friction को ख़त्म करने के लिए, वो क्या इसमें कन्वर्ट हो जाती है, फॉर्म चेंज कर लेती है, हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। तो जैसे ही जो हम वार्मिंग अप होती है हमारे प्रॉब्लम्स की, विंटर में हम करते हैं ताकि हमें थोड़ी सी गर्मी मिले, तो ये प्रॉब्लम बन जाती है मशीन के पार्ट्स के बीच में, क्योंकि जब एक मशीन पार्ट दूसरे के ऊपर मूव करता है तो क्या करता है, उसको friction को ओवरकम करने के लिए जो एनर्जी थी वो हीट में प्रोड्यूस हो जाती है, जिसके हम जिससे हमारी मशीन पार्ट्स है वो डैमेज हो जाते हैं।
आगे देखिए do you know में है, ये इंटरेस्टिंग है नोट करना कि ये force ऑफ friction है between narrow tyres and road is equal to the force of friction between the similar wider tyres. तो देखिए जो force ऑफ friction है, एक देखिए नैरो टायर्स है और रोड है, एक देखिए वाइडर जो अपने टायर्स हैं उनके बीच में सेम ही है। रीज़न क्या है, क्योंकि force ऑफ friction जो है इंडिपेंडेंट है एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट, उसका एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट से कोई लेना देना नहीं है। तो बड़े टायर्स हैं, चौड़े टायर्स हैं, वो ज़्यादा चौड़े हो जाएंगे, उनमें वेट जो व्हीकल का ज़्यादा सरफेस पे बढ़ जाएगा, तो जिसके कारण उनकी जस्ट वियर एंड टीयर ही कम होगी। मीन मान लीजिए एक टायर कम चौड़ा है, रोड पे चल रहा है, एक बहुत चौड़ा है उसके मुकाबले, तो इसमें friction पर कोई फैक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन ये अलग बात है कि अब देखिए ये छोटे टायर के केस में, पतले टायर के केस में पूरी की पूरी वो व्हीकल की बॉडी का वेट इधर लग रहा था, तो इसकी वियर टीयर ज़्यादा होगी। लेकिन इस केस में वो जो प्रेशर था वो कम हो गया, इसका एरिया के ऊपर बढ़ने के कारण अब इस टायर की वियर टीयर कम हो जाएगी, लेकिन friction उतनी लगेगा। तो देखिए आगे है बात, बात methods of increasing friction, friction बढ़ाने के तरीके टायर के बीच में, क्योंकि टायर में हम चाहते हैं कि friction बढ़े ताकि ज़्यादा ग्रिप बने। तो कुछ सिचुएशंस हैं जहाँ पे हम क्या है friction को बढ़ाते हैं, जो डिजायरेबल friction. तो देखिए इसको इंक्रीज करने के लिए क्या करते हैं हम, रफ सरफेसेस प्रोड्यूस करते हैं वहाँ पे। तो देखिए आपने देखा होगा, थिंक किया होगा गाड़ी के व्हीकल्स को, अपने गाड़ी के कार बस के टायर्स को, उनमें ट्रीडर्स होते हैं, ट्रीड्स, ये कट से जो दिखा रहे हैं ये, ये कट से क्या करते हैं, और ऐसी हमारे जो शू, शू के सोल होते हैं उनमें भी ऐसे ग्रुप्स होते हैं। तो ये ग्रुप्स और ये ट्रीट्स क्या करते हैं, ये बेटर ग्रिप बनाते हैं हमारी रोड के साथ। ये क्या करते हैं, friction को इंक्रीज कर देते हैं एक वैल्यू तक, जिससे जो हमारे हैं स्कीटिंग, स्किडिंग और स्लीपिंग के चांस जो हैं हमारी गाड़ी के और हमारे कम हो जाते हैं। यही कारण है स्पोर्ट्समैन हो जाए और प्लेयर्स होते हैं वो स्पेशल टाइप्स के स्पोर्ट्स शूज पहनते हैं जिसमें स्पाइक्स और क्लीट्स लगे होते हैं, एक पीस लगा होता है मेटल का या रबड़ का उनके सोल्स में, जूतों के सोल्स में, जिससे कि वो बेटर ग्रिप बना सकें ग्राउंड के साथ। देखिए जो एथलीट्स होते हैं या अदर स्पोर्ट्स पर्सनस होते हैं, जब वो खेलते हैं वो यूज़ करते हैं friction का। तो जिम्नास्टिक्स में देखिए लोग जो करते हैं अपना जो चाक पाउडर या कोर्स सब्सटेंस को अपने हैंड्स पे रब करते हैं, क्योंकि उनको डंडों के ऊपर जिम्नास्टिक करनी होती है, उसको पकड़ना होता है, उसको ग्रिप को अच्छा करना होता है। तो इससे क्या होता है, जो force ऑफ friction है वो इंक्रीज हो जाता है उनके हैंड्स के बीच में और अनइवन बॉर्स के बीच में, जो कि डंडे उन्होंने पकड़ने थे, बॉर्स को उन्होंने पकड़ के काम करना था, और उनकी जो ग्रिप है वो बेटर हो जाती है। इसी रीजन के कारण कबड्डी गेम में जो प्लेयर्स हैं वो रब करते हैं अपने हैंड्स के साथ सॉइल को, ताकि उनकी बेटर ग्रिप्स बन जाए अपने विरोधियों के प्रति, ताकि उनको पकड़ें तो उनसे ब-, अच्छी ग्रिप बने वो। देखिए मेथड्स हैं रिड्यूस करने के friction को।
तो फर्स्ट मेथड है पॉलिशिंग। अगर हम किसी सरफेस को पॉलिश कर दें तो उसके जो rough and up and down C roughness थी वो कम हो जाएगी, जिससे friction कुछ हद तक कम हो जाएगा। तो देखिए do you know में है, जब हम पॉलिश करते हैं जेबल्स को, watch, in watches to hold the axle between them, तो हम इनको भी, अ, जो पॉलिश करते हैं जेबल, जेबल्स को, अ, वॉचेज में, ताकि वो होल्ड कर सके एक्सल्स को बिटवीन देम। सेकंड क्या है, पॉलिशिंग से क्या है, वो सरफेस स्मूथ हो गया और friction उसका कम हो गया। इसलिए हम रब करते हैं सरफेसेस को फाइन पेपर से, ताकि उसके बीच की जो अनइवननेस है इसको हम कम कर सकें। नेक्स्ट मेथड है friction को कम करने का लुब्रिकेशन। तो लुब्रिकेशन में क्या है, जैसे हमें पता है हम फ्यू ड्रॉप्स जो ऑयल के डालते हैं हिंजेस की डोर के, या डोर जो मूव करता है मोर स्मूथली, जिससे हमारा डोर मोर स्मूथली यूज़, अ, काम करता है, हम उसके हिंजेस में कुछ अपना लुब्रिकेंट डाल देते हैं। बाईसाइकिल और मोटर के मैकेनिक्स जो होते हैं ग्रीस यूज़ करते हैं मूविंग पार्ट्स में, मशीनों में। इससे क्या होता है, जो friction है वो कम हो जाता है उनमें और उनकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है। तो क्या होता है, जो ऑयल लाइक सब्सटेंसेज हैं ये हेल्प करते हैं friction को कम करने में जब उनको उन सरफेस के बीच में डाला जाता है। तो ऐसे सब्सटेंसेस को जो कि friction को कम करते हैं ऑयल या ग्रीस की फॉर्म में, इनको कहते हैं लुब्रिकेंट्स। तो लुब्रिकेंट्स देखिए लिक्विड भी हो सकते हैं, सेमी लिक्विड ग्रीस की फॉर्म में है, ना लिक्विड है ना सॉलिड है, और सॉलिड मीन टैल्कम पाउडर की फॉर्म में भी है जो सॉलिड रहते हैं। तो देखिए जैसे ही हम कोई लुब्रिकेंट अप्लाई करते हैं मशीन के पार्ट्स में, तो एक थिन लेयर बन जाती है लुब्रिकेंट की दोनों सरफेसेस के बीच में जहाँ की वो लुब्रिकेंट यूज़ किया था। तो जैसे ही सरफेसेस आप दो, दोनों रब करेंगे तो वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में नहीं करेंगे, उनमें जो friction है वो कम हो गया। तो जो इंटरलॉकिंग जो इरेगुलरिटीज़ की थी वो भी कम होगी, क्योंकि उनके बीच में कुछ ग्रीस या ऑयल आ गया है। तो ऑयलिंग और ग्रीसिंग से क्या होता है, मशीन्स की जो लेस वियर टीयर होती है, उनके जो पुर्जे उनकी घिसाई वगैरह कम होती है और लेस ही एनर्जी वेस्ट होती है, हीट भी कम होती है। तो इससे हमारी मशीन की जो एफिशिएंसी है वो बढ़ जाती है। समटाइम्स देखिए सॉलिड लुब्रिकेंट्स हम यूज़ करते हैं, जैसे हम देखिए प्ले करते हैं कैरम बोर्ड पे गेम खेलते हैं तो हम स्प्रिंग करते हैं, थोड़ा सा वहाँ पे पाउडर डालते हैं, कौन सा, टालकम पाउडर कैरम बोर्ड के ऊपर। ऐसा करने से क्या होता है, जो टालकम पाउडर है वो friction को कम कर देता है हमारे स्ट्राइकर और बोर्ड के सरफेस के बीच में, ताकि वो आसानी से मूव कर सके और ज़्यादा दूर तक हिट कर सके और ज़्यादा बढ़िया हिट कर सके। In some machines it may not be advisable to use oil. कुछ मशीनों में ऑयल और लुब्रिकेंट नहीं यूज़ करते। And air cushion between the moving parts is also often use to reduce the friction. उनमें क्या करते हैं कि जो अपना एयर का क्वेश्चन है, एयर के एयर को यूज़ करते हैं हम उनमें रिड्यूस करने के लिए friction को। देखिए जैसे कि एग्जांपल है, ये होवरक्राफ्ट है, एक व्हीकल है, इसमें क्या है, ये ट्रैवल कर सकता है लैंड पे भी और वाटर पे भी विदाउट मच friction, ज़्यादा जोर लगाए बिना। ये मूव कैसे करता है, और एयर के क्वेश्चन के कारण, मीन इसमें एयर जो है नीचे से पंप होगी जो कि ग्राउंड के साथ हिट करेगी, जिसके कारण ये मूव करेगा। आगे से इसको एक प्रोपल्शन इसको आगे की मूव करेगी और एयर इसके नीचे इसको सरफेस को टच नहीं करने देती ग्राउंड से, ना ही वाटर से, जिसके कारण इजीली मूव कर सकता है। तो इसी तरह देखिए कंप्रेस्ड एंड प्योरीफाइड जो एयर है वो भी लुब्रिकेंट के तौर पे यूज़ कर, यूज़ होती है। ये इलास्टिक कुशन करती है प्रोड्यूस एक मूविंग पार्ट, मान लीजिए दो मूविंग पार्ट्स उसके बीच में एयर का गैप भी एक friction को कम करने का काम करता है। तो इससे हमारे क्या है एडवांटेजेस हुई हैं प्रिवेंट करने की डस्ट को, डर्ट को for collecting on the moving parts. अगर हम कंप्रेस्ड एयर और प्योरीफाइड एयर को यूज़ करेंगे तो हमारे जो मूविंग पार्ट्स उनके बीच में friction तो कम होगा होगा, बल्कि डर्ट वगैरह भी उस हवा से निकल जाएगी। तो देखिए ये प्रॉपर्टी जो एयर की है बहुत इंपॉर्टेंट है in smooth ride over hovercraft. तो होवरक्राफ्ट में हमारी यही प्रॉपर्टी का यूज़ किया जाता है जो कि हमें पीछे मशीन दिखाई थी। नेक्स्ट है friction को कम करने का बॉल बेयरिंग। तो देखिए हम सबको पता है रोलिंग friction कम होता है स्लाइडिंग friction से, तो स्लाइडिंग friction को भी रिप्लेस कर दें रोलिंग friction. अगर हम कोई पार्ट स्लाइड कर रहा है उसको हम रोलिंग से कन्वर्ट चेंज कर दें तो वो कम हमारा जो है एफर्ट लेगा। तो फॉर एग्जांपल हम इसीलिए बॉल बेरिंग्स यूज़ करते हैं, शाफ्ट्स के ऊपर डालते हैं, मोटर्स की, डायनमोस की, एक्सल्स की, व्हीकल्स के, ताकि वहाँ पे जो friction है वो कम हो जाए, क्योंकि स्लाइडिंग friction से कम होता है हमारा रोलिंग friction, क्योंकि रोलिंग friction में हमें कम एफर्ट लगानी पड़ती है उसी चीज़ को मूव करने में। नेक्स्ट देखिए कम करने का तरीका है friction को, फ्लूइड friction. तो देखिए जैसे कि हमें पता है जब कोई सॉलिड ऑब्जेक्ट मूव करता है दूसरे सॉलिड के ऊपर तो फ्रिक्शनल force लगता है। इसको अपोज करने के लिए द रिलेटिव मोशन जो है बिटवीन दो सरफेसेस वो कॉन्टैक्ट में लगता है, जो कि कहते हैं force friction. तो देखिए क्या हैपन होगा अगर कोई सरफेस मूव कर रहा है एयर में, एयर क्या करेगी, ये भी एक force लगाएगी friction का, क्योंकि ये भी लाइट वेट में है, थिन है। तो इसको हम कहेंगे जो एयर किसी चीज़ को रोकने के लिए force लगाए तो उसको कहते हैं एयर रेजिस्टेंस। तो ये भी अपोज करेगी मोशन को, बॉडी के मोशन को। इसी तरह एयर, वाटर और अदर लिक्विड्स भी एक force लगाते हैं जिसको कहते हैं force ऑफ friction, जो कि ऑब्जेक्ट्स को मूव करने के लिए रोकता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि फ्लूइड्स जैसे एयर है, लिक्विड हैं, ये भी एग्जर्ट करते हैं friction, जिसको कहते हैं फ्लूइड friction या ड्रैग, जो कि मूविंग सरफेसेस के ऊपर लगता है जो उसमें मूव कर रहे हैं। तो देखिए जो force ऑफ फ्लूइड है या एयर का किस पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ फ्लूइड, फ्लूइड कैसा है। अब देखिए पानी में मूव करें हम ज़्यादा force लगेगा friction, एयर में मूव करें तो थोड़ा कम लगेगा। तो नेचर ऑफ फ्लूइड भी डिपेंड करता है। अब शेप ऑफ मूविंग ऑब्जेक्ट भी डिपेंड करती है। किसी ऑब्जेक्ट की शेप अब आगे से स्ट्रीमलाइंड है तो हो सकता है वो एयर जो है या वाटर है उसको पास कर जाए, वो कम जोर लगे, उसको ज़्यादा हम मूव कर सकें। लेकिन अगर उसका जो सरफेस है वो फ्लैट है तो उसको हम मूव करने में ज़्यादा जोर लगेगा, मीन्स उसका जो शेप है मूविंग ऑब्जेक्ट की वो भी डिपेंड करती है।
थर्ड क्या है, स्पीड। अगर वो फास्ट मूव करेगा तो कम friction लगेगा, अगर वो स्लो स्पीड पे मूव करेगा तो उसको ज़्यादा फ्रिक्शनल force लगेगा। तो देखिए जो एयर रेजिस्टेंस है इंक्रीज होता है इंक्रीज करने से स्पीड की। तो आइए इसमें बात करते हैं, एक, एक एक्टिविटी करते हैं। देखिए हमारे पास एक पेपर है, इस पेपर को हमने ऐसे ही छोड़ दिया तो क्या हुआ, ये नीचे आएगा तो काफ़ी समय लेगा, क्योंकि इसके नीचे जो एयर है प्रेशर लगा रही है अपोजिट डायरेक्शन में, तो जिसके कारण ये रजिस्ट कर रही है इसके मोशन को। लेकिन इसी पेपर को अगर हम इस तरह से क्रम्बल कर दें, गोल कर दें और फिर गिरें तो ये जल्दी आएगा, क्योंकि अब एयर जो थी इसको कम प्रेशर लगा रही है, क्योंकि इसका जो एरिया था वो हमने कम कर दिया। तो यही चीज़ हमारे व्हीकल्स में, एरोप्लेन्स वगैरह में डिज़ाइन की जाती है, उसका एरिया आगे से कम किया जाता है। तो इससे हमें क्या पता लगता है, जो फ्लूइड friction है एयर द्वारा लगाया गया या वाटर द्वारा, इसको हम किस कुछ एक्सटेंड तक, एक्सटेंड तक बॉडी की शेप बदल के एडजस्ट कर कर कम कर सकते हैं। तो देखिए जब ऑब्जेक्ट्स मूव करते हैं फ्लूइड्स के बीच में हायर स्पीड से, तो एक लार्ज force है जो कि उनके मोशन को रोकता है। और दे कैन लूज, इसमें क्या है, उन बॉडीज़ को मूव करते हुए काफ़ी ज़्यादा एनर्जी वेस्ट करनी पड़ेगी उस फ्लूइड friction को ख़त्म करने के लिए। तो इस एनर्जी के लॉस को कम करने के लिए हम क्या करेंगे, उन बॉडीज़ को स्पेशल शेप्स दे देंगे। तो देखिए जैसे कि हमने सिक्स क्लास में पढ़ा था कि बर्ड्स एंड फिशेज़ के जो मूव कर जाती हैं सभी तरह के फ्लूइड्स में all this all the time almost the bodies क्यों हैं उनकी, क्योंकि उनकी बॉडी जो उनकी शेप्स ऐसी हैं कि वो मेक करती है उनको lose less energy in overcoming the fluid friction, क्योंकि बॉडी की शेप जो है इस तरह से है कि उनके ऊपर एयर का प्रेशर, जब फिश है उसके ऊपर वाटर का प्रेशर force कम लगता है जो उसको रोकना चाहता है, जिसके कारण वो इजीली मूव कर जाती है। तो देखिए यही कारण है जो शेप है हमारी एरोप्लेन की, बोट की, वो इस तरह की गई है कि एरोप्लेन की सिमिलरिटी की वो बर्ड की, बर्ड की तरह है एरोप्लेन की सिमिलरिटी, और जो शेप है बोट की वो कुछ हद तक फिश से रिलेटेड है, ताकि जैसे फिश इजीली मूव कर जाती है वाटर में, हमारी बोट भी मूव कर सके। जिस तरह बर्ड्स हमारे मूव कर जाते हैं एयर में, उस तरह हमारा एरोप्लेन भी इजीली मूव कर सके, उसको कम एफर्ट्स लगाने पड़े, कम एनर्जी वेस्ट करनी पड़े। तो साइंटिस्ट ने क्या किया है, इन डिज़ाइंस को किया है, शेप्स को। इसी तरह स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स व्हीकल की बात करें तो देखिए वो डिज़ाइन किए जाते हैं कि उनके pointed towards the front, front की तरफ वो पॉइंटेड होते हैं, ताकि एयर स्मूथली उनके ऊपर से निकल जाए, आसानी से उनको कट कर कर चली जाए और उन पे कम से कम जो है force लगे और उनकी स्पीड जो है सेम डायरेक्शन में बढ़ी रहे। तो इस तरह की बॉडीज़ को शेप करने को कहते हैं स्ट्रीमलाइन बॉडीज़, और जो फ्लो है उसके ऊपर आता है उसको कहते हैं स्ट्रीमलाइन फ्लो। तो जो स्ट्रीमलाइन बॉडीज़ क्या हैं, जो स्ट्रीम के अकॉर्डिंग डिजाइन की गई हैं ताकि स्ट्रीम इजीली उनको फ्लो कर जाए, उनको रोके ना। तो देखिए एरोप्लेन की बात करते हैं, यहाँ से जितनी एयर आएगी ये इस तरह से मूव कर जाएगी, ये स्ट्रीमलाइन बॉडीज़ हैं, इसको रोकेगी नहीं। अगर ये फ्लैट होता तो ये इसको रोकती, हो सकता है एरोप्लेन हमारा मूव ना कर पाता, इसको ज़्यादा जोर लगाना पड़ता। इसी तरह देखिए शिप में जो अपना वाटर था इससे ऐसे निकल गया साइडों से, अगर ये फ्लैट होता तो ये रुक जाता, इसको ज़्यादा जोर लगाना पड़ता शिप को मूव करने के लिए। तो बॉडी इसकी स्ट्रीमलाइंड है।
ये देखिए बर्ड्स की आगे चोंच आगे तीखी है, ये इसी के कारण ही एयर को इधर उधर से चीर जाते हैं, उसको आगे इस हिस्से में से ईजिली चले जाते हैं कम एफर्ट लगा के। इसी तरह हमारी फिश है। तो कि इसमें है do you know में आप अपने आसपास देखिए, आप व्हीकल्स देखे होंगे रोड पे चलते हुए, वैरायटी ऑफ शेप्स है उनकी, वैरायटी ऑफ डिज़ाइंस है अलग अलग तरह के, इनकी जो डिफरेंट शेप्स हैं, डिज़ाइंस हैं, ये टाइम टू टाइम इंजीनियर्स इनमें चेंजेस करते रहते हैं इनकी जो friction को कम करने के लिए जो एयर लगा रही है। तो अटैम्प्ट्स क्या होती हैं, एक कार ब्यूटीफुल तो दिखे दिखे, साथ में वो कार जो है एयर friction को भी कम करें, इस मोटिव के साथ जो साइंटिस्ट हैं इनकी शेप्स को डिज़ाइन करते रहते हैं ताकि वो फास्ट मूव करें गिवन शेप देने से। तो देर जो स्पेशल शेप है वो एयर रेजिस्टेंस को कम कर देती हैं काफ़ी वैल्यू तक, जिससे जो कार्स हैं वो ईजिली मूव करेंगी, फास्ट मूव करेंगी और लो अपना जो फ्यूल यूज़ करके करेंगी। Thanks for watching this video.